हेलो दोस्तों, आज 28 March 2021 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, virtual leaders summit on climate का मेज़बानी कौन करेगा? Who will host virtual leaders summit on climate? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, यूएसए का प्रेसिडेंट जो बाइडन 22 एंड 23 अप्रैल को virtual leaders summit on climate को होस्ट करेगा। तो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे 40 world leaders including PM Narendra Modi. तो कॉप 26 जिसको कहते हैं United Nation climate change conference, इसको होस्ट किया जाएगा ग्लासगो स्कॉटलैंड में और इसका प्रेसिडेंट है Indian origin British politician Alok Sharma. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए कितने शहरों के लिए एनसीएपी यानी कि नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के अंतर्गत एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी 132 सिटीज़ के लिए। तो 132 सिटीज़ के लिए उनके एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए एमओयू साइन किया गया है अंडर एनसीएपी, ठीक है, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के अंतर्गत। ये एक long term national level programme है to tackle air pollution across country और इनका टारगेट है 2024 तक 20 टू 30% रिडक्शन करना इन पार्टिकुलेट मैटर में, ठीक है। और ये एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया between state pollution control board, urban local bodies यानी ULB and institute of repute. Okay, अगला क्वेश्चन है, एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग 6 की मेजबानी किस देश ने की? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी यूएई ने। तो एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग 6 जो 4 से 27 मार्च तक चला, ये एक मल्टीलेटरल एयर एक्सरसाइज था और इसको होस्ट किया गया यूएई के द्वारा। और इंडियन एयरफोर्स आईएएफ ने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया with 6 S U thirty M K I fighter aircraft के साथ। तो इसमें पार्टिसिपेट करने वाला कंट्री है India, UAE, USA, France, Saudi Arab and Bahrain. अच्छा, आपको मैप में यहाँ पे पर्शियन गल्फ है, यह है यूएई, इसका कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है यूएई दिरहम और यह है गल्फ ऑफ ओमान एंड आपको यहाँ पे मिल जाएगा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विश्व रंगमंच दिवस यानी कि वर्ल्ड थिएटर डे कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए 27 मार्च को। तो एवरी ईयर 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है और इस बार इसका थीम था theatre and culture of peace और इसको इनिशिएट किया गया था इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट आईटीआई के द्वारा इन 1962 में, ठीक है। अच्छा, आईटीआई का हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में, फ्रांस की राजधानी है पेरिस।
अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2021 यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक 2021 में भारत की रैंक कितनी है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी 40 रैंक है। तो इसे रिलीज़ किया गया यूएस चैम्बर ऑफ जीआईपीसी यानी कि ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर के द्वारा, और ये इसका नाइन्थ एडिशन था और इंडिया को रैंक मिला है 40 आउट ऑफ 53 कंट्रीज़। तो टॉप कंट्री में है USA, UK, Germany and France. अगला क्वेश्चन है, सीएम नीतीश कुमार कहाँ पर नेचर सफारी का उद्घाटन किया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी राजगीर में। तो राजगीर में इंडिया का पहला ग्लास ब्रिज भी बन रहा है और इसको उद्घाटन किया गया मतलब नेचर सफारी का chief minister of Bihar Nitish Kumar के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का निधन हो गया? तो इसका आंसर ऑप्शन सी कमलेश चंद्र चक्रवर्ती। तो ये आरबीआई के डिप्टी गवर्नर थे और चेयरमैन भी थे पीएनबी एंड इंडियन बैंक के। अगला क्वेश्चन है, छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी खजुराहो, मध्य प्रदेश में। तो इसका उद्घाटन किया tourism and cultural minister Prahlad Patel ने और इसके साथ साथ MICE road show meet in India brand को भी लॉन्च किया गया। तो ये क्यों लॉन्च किया गया? For promotion of India as a MICE destination. MICE का फुल फॉर्म है एम से मीटिंग, आई से इंसेंटिव्स, सी से कॉन्फ्रेंस और ई से एग्जीबिशन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने गर्भपात शोक अवकाश कानून यानी कि मिसकैरेज बीरीवमेंट लीव लॉ पास किया? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी न्यूजीलैंड ने। तो न्यूजीलैंड ने ऐसे कानून को पास करने वाला सेकंड कंट्री बना आफ्टर इंडिया। तो इसमें एम्प्लॉयज़ को मिसकैरेज या फिर स्टिल बर्थ के कारण जो अपना बच्चा होता है उसे तीन दिन के लिए पेड लीव मिलेगा। तो this law apply for mothers, their parents, parents planning to have a child through adoption. अगला क्वेश्चन है, I S S F world cup के मेंस टीम इवेंट में नीरज, स्वप्निल और चैन ने कौन सा पदक जीता? तो इसका आंसर ऑप्शन ए गोल्ड। तो ये नीरज, स्वप्निल और चैन तीनों ट्रायो में मतलब three position men's team event में मतलब 50 मीटर राइफल में इन्होंने गोल्ड जीता है। और आई एस एस एफ यानी कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन ये कहाँ पे हो रहा है? न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र कौन है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए विजय राघवन। तो ये अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इसका कार्यकाल 2021 में मतलब अप्रैल 2021 में ख़त्म होने वाला था, तो इसके टर्म को बढ़ा दिया गया है 2022 तक, अप्रैल 2022 तक, ठीक है।